सई पहुचने वाली है पुलिस इस्टेशन और विराट के खिलाफ कराईगी एफ आयर दर्ज जिहां दोस्तों से लिकम है किसी के प्यार में का आने वाला ट्राप बहुत ही जादा इंट्रस्टिंग होने वाला है जिसमें आपको देखने को मिलेगा कि फृर से सई जो है एक बार पुलिस स्टेशन पोहुचने वाली है जहां पर वो विराट के खिलाफ बोहत बड़ा केस दर्ज करवाने वाली है जी हाँ सई जो है वो विनायक की किडनापिंग का केस जो है वो पाकी और विराट दोनों के खिलाब दर्ज करवाने वाली है इसी के साथ विराट जो है वो भी बहुत जादा परिशान होता हुआ नजर आने वाला है तो चुलिए बताते हैं सेरियल के आने वाले ट्राक में औ आगर पाखी विरायक को लेकर भागी है तो इसमें भी कहीं ना कहीं विराट का ही हाथ है जस बास सवान परीबार से चली जाएगी जाकर पुलिस टेशन में बैट जाती है और वहां में बैठे ऑफीसर से कहती है कि मुझे मिरार चबवान के खिलाफ F.I.R. दर्च करवानी है इस बात से जो वहाँ पर सामने बैठा हुआ पुलिस ओफिसर होता है वो भी डर जाता है और सई को चिलाते हुए कहता है कि आप क्या कह रही है कि हम अपने ही सर के खिलाफ F.I.R. दर्च करें ये तो बिलकुल हो नहीं सकता है इ इन सब में उनका साथ जो है उनके हस्बेन विराट ने दिया है ये सारी चीजे सुनकर बहां पर बैठा हुआ ऑफिसर जो है वो भी घबरा जाता है और सई से खड़ा होकर बोलता है कि नहीं मैं केस दर्ज नहीं कर सकता हूँ इस बात पर सई जो है वो भी खड़ी हो जाती और उसको जम कर जवाब देती है आप देखेंगे किस तरह से वो कहती है अगर तुमने मेरी एफायर कंप्लेंट को दर्ज नहीं किया तो तुम देख लेना मैं क्या करूंगी मैं पूरे पुलिस स्टेशन में हंगामा मचा के रख दूंगी तो वहीं आप देखेंगे किस तरह से सही की बातों से घबराकर वो अफिसर जो है उसकी कंप्लेंट लिख लेगा लेकिन क्या सही बिचारी विनायक तक पहुंच पाईगी क्योंकि स्रियल के आने वाले ट्राक में आपको यह देखने को मिलेगा जहां भवानी जो है सही और पाकी दोनों पर ही बढ़क रही है क्योंकि भवाने को यह लग रहा है कि इन दोनों लड़कियों की वज़े से उसके परिवार का बारिस उससे बार-बार दूर हो जाता है तो वहीं आप यह भी देखेंगे कस तरहा से पाखी जो है वो परिशान होने वाली है और पाखी जो है विनायक को लेकर भाग रही है वो लंडन जाने का पूरा प्लान बना चुकी है लेकिन तभी पाकी की कार का एक्सिडेंट भी होने वाला है तो देखना बहुत ही जादा इंटरस्टिंग होने वाला है सही अपने बच्चे विनायक तक कैसे पहुझेगी वैल इसको लेकर आपका क्या कहना है कॉमेंट करके सब्सक्राइब कर लिए अगर आप यह वीडियो हमारा फेस्बूक पेज पर देख रहे हैं तो जल्दी से भी लाइक कर लें